नगर में एक बहुत ही गरीब ब्राह्मण अपने पति पत्नी और एक बेटे और बेटी के साथ रहा करते थे और भिक्षा मांग करके अपना जीवन यापन किया करते थे। और दुर्भाग्य देखिए कि कभी-कभी तो दिन दिन भर भिक्षा मांगते कुछ भी नहीं मिलता। एक बार की बात ऐसी हुई कि सात दिन के बाद उन्हें इतना भोजन मिल सका कि एक टाइम का उनके परिवार का भोजन हो जाए। पंडित जी ने पंडितानी को भोजन दिया बनाने के लिए। पंडितानी ने भोजन तैयार किया और चार पत्तल लगाए, पति के लिए, अपने लिए, बेटे के लिए, बेटी के लिए। और जैसे ही खाने के लिए पंडित जी तैयार हुए भोजन, उसी समय द्वार पर एक ब्राह्मण वेशधारी व्यक्ति आकर के भोजन की याचना करने लगा, भिक्षाम देहि, भिक्षाम देहि। पंडित जी के कानों में आवाज़ पड़ी। अब पंडित जी की का ये नियम था कि अतिथि धर्म जो है वो सबसे बड़ा धर्म है और ये मेरा न छूटने पाए, ये उनका नियम था। ये आवाज़ सुनते ही वो बाहर आए और बाहर आकर के उन भिक्षुक ब्राह्मण को अंदर ले गए और उन्हें आसन पर बिछा करके अपने भाग का जो भोजन था उसने उन्हें दे दिया। अतिथि देव उस भोजन को तुरंत ही खा गए और बोले, अभी तो मेरी भूख मिटी नहीं। अब इतनी बात सुन करके उनकी पत्नी सुन रही थी, वह भी पति परायण थी। उसने सोचा, जिस धर्म की रक्षा के लिए मेरे पति ने अपने भोजन का त्याग कर दिया, आज सातवां दिन है और तब भी रक्षा नहीं हो पा रही है, उसने भी अपना भाग दे दिया। अतिथि वह भी भोजन कर गया, पर उसने फिर बताया मेरी भूख मिटी नहीं। तो माँ का अनुकरण करते हुए बेटे ने भी अपने भाग का भोजन उसे अर्पित कर दिया, पिताजी को ये भी इन्हें दे दिए। इसी तरह बेटी ने भी किया।
अब उनके परिवार के जितने सदस्य थे, सात दिन से भूखे होते हुए भी अपने सामने आए हुए थाली का जो भोजन था उस अतिथि को भोजन करके तृप्त कर दिया। और जब वो अतिथि रूपी ब्राह्मण तृप्त हुआ तो वह एक दिव्य स्वरूप में प्रकट हो गया, मानो कोई देव हो। और उसने आशीर्वाद दिया कि आपने जो मुझे भोजन कराया है ये सबसे बड़ा यज्ञ है। अन्नदान ही सर्वस सर्वश्रेष्ठ यज्ञ है। और मित्रों कहते हैं, ये पौराणिक बात है, स्वामी विवेकानंद ने अपने उद्बोधन में बताया है कि वे मरणासन्न थे, सात दिन के भूखे मरणासन्न थे, मरने वाले थे। और तभी देखते क्या है, एक दिव्य विमान आ रहा है और मरणासन्न उन सात जो चार परिवार थे, बेटा बेटी पत्नी और ब्राह्मण, उनको विमान लेकर के सीधे वैकुंठ लोक में चला गया। और वहीं पर जहाँ पर उस अतिथि ने भोजन करके हाथ धो करके जल गिराया था, एक नेवला रहता था। तो उस नेवले ने जब उसके ऊपर वो जल गिरा तो उसने देखा कि उसका आधा शरीर तो सोने का हो गया है और आधा जैसे का तैसा है। नेवला, नेवला तो आप सभी जानते हैं। अब उसने प्रश्न किया कि हे अतिथि देव, मेरा भी कल्याण कीजिए, मेरा आधा शरीर तो आपके हाथ के धोवन से, प्रक्षालन से, उसके जल से सोने का हो गया इतने बड़े यज्ञ से, और मेरा आधा रह गया, अभी कैसे पूरा हो, इसे भी पूरा कर दीजिए। तब उस दैव पुरुष ने बताया कि तुम ऐसा करो, युधिष्ठिर बहुत बड़ा यज्ञ कर रहे हैं, उनके यहाँ चले जाओ और उस यज्ञ में बहुत बड़ा यज्ञदान हो रहा है, अन्नदान हो रहा है, भूखों को भोजन कराया जा रहा है, और वहाँ जाने से तुम्हारा शरीर पूरा सोने का हो जाएगा। और अगर सोने का न हो तो जान लेना कि उनका यज्ञ सफल नहीं हुआ। अब वह नेवला अपना पूरा शरीर सोने का बनाने के लिए युधिष्ठिर के दरबार में आया। यज्ञ चल रहा था, अनेक क्षुधार्त पिपासा दुखी कितने भी व्यक्ति जो भी आ रहे थे सबको भोजन कराया जा रहा था, दान किया जा रहा था, वस्त्र दान, अन्न दान, इसके साथ साथ स्वर्ण दान, जो भी हो सकता था सब कुछ किया जा रहा था। और पूरे विश्व में, राज्य में सब लोग आकर के वहाँ भोजन कर रहे थे और भोजन का दान चल रहा था। तो जो जहाँ लोग जाकर के हाथ धो, पहले की परंपरा की थी कि थाली में लोग हाथ नहीं धोते थे। आज लोग थाली में ही भोजन किए और भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ धो लेते हैं। ये परंपरा नहीं है। भोजन करिए, थाली को धुल लीजिए, अन्न का अपमान मत कीजिए और धुल करके पी जाइए, उसके बाद थाली को धोइए। पहले ऐसा नियम नहीं था। तो उस नेवले ने जहाँ पर लोग भोजन करके अपना हाथ धो रहे थे वहाँ पर जाकर बैठ गया। बहुत देर तक बैठा रहा पर उसका रंग जरा सा भी नहीं बदला, जैसे का तैसा रहा, वह सोने का नहीं हुआ। और तब वह उठ करके आया। यज्ञ संपन्न होने के बाद राजसभा लगी थी, जिसमें राजा युधिष्ठिर की सभी प्रशंसा कर रहे थे कि ऐसा यज्ञ न तो किसी ने पहले किया है और न भविष्य में करेगा, इतना बड़ा यज्ञ और कोई कर नहीं सकता। यज्ञ संपूर्ण हुआ। तभी उस नेवले ने मानव भाषा में सबको डांटते हुए, भीम तक को डांटते हुए उसने कहा, ये क्या यज्ञ है? ये तो उस ब्राह्मण के एक छोटे से यज्ञ के हजारवें भाग के बराबर भी नहीं है, जिसमें मेरा आधा भाग सोने का हो गया था और आधा अभी बाकी था। मैंने सोचा था इतना बड़ा यज्ञ हो रहा है, यहाँ आऊँगा तो मेरा पूरा शरीर सोने का हो गया, पर ये तो ज्यों का त्यों रहा। उस यज्ञ के आगे तो ये तुच्छ है। अब सबको बड़ी चिंता हुई। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, भगवान खड़े मंद मंद मुस्कान कर रहे थे, और अर्जुन ने पूछा, क्या यज्ञ संपन्न नहीं हुआ? तो भगवान ने कहा, नहीं, यज्ञ तो संपन्न नहीं हुआ, पर क्यों नहीं हुआ ये ये नेवला ही बताएगा। अर्जुन ने उस नेवले से पूछा तो उसने मानव भाषा में सारा बात बयान कर दी। कुछ ब्राह्मण ने सात दिन भूखा रहने के बाद भी जो भोजन था उसके पास सर्वस्व कोई वही था, एक थाली भोजन के सिवा उसके पास कुछ भी नहीं था, वह भी उसने दान कर दिया और उसी रात स्वर्ग सिधार गया।
और मैं यही सोच कर आया था। तब अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि प्रभु आप ही बताइए कि यह यज्ञ पूर्ण कैसे होगा। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा, नेवला ठीक कहता है, आपका यज्ञ पूर्ण नहीं हुआ है। आप पता लगाइए अभी कोई भूखा है राज्य में। पता लगाने पर पता चला कि जंगल में कोई महात्मा भूखे हैं। उनको ला करके भोजन कराया गया, दक्षिणा दिया गया, सत्कार किया गया। तब जा कर के जब उन ब्राह्मण ने हाथ धोया तो उस नेवले का रंग जब उनके हाथ के धोवन का जल गिरा उसके ऊपर तो पूरा सोने का हो गया। और वहाँ एक घंटा लगा था, घंटा बजने लगा, यज्ञ संपूर्ण हो गया। कहने का मतलब ये है मित्रों, आप दान में सबसे सर्वश्रेष्ठ तो अन्नदान है ही है। अन्य दान करें अथवा न करें, पर अन्नदान अवश्य करें। भूखे को भोजन खिलाने से बढ़ कर के और कोई दान है ही नहीं। और अब दान ऐसा नहीं कि आपके पास सब कुछ भरा पूरा है, आज़ाद है, किसी चीज़ की कमी नहीं है, आप दान कर रहे हो तो उसका उतना पुण्य फल नहीं मिलेगा जितना कि आपके पास सर्वस्व अर्पित कर देने पर हो जाता है। अर्थात आपके पास जो कुछ भी है, जितना भी है, वह अतिथि के लिए समर्पित कर दिया जाए, जो उस ब्राह्मण ने किया था, तब वह अन्नदान आपको पूर्ण फल देता है। मित्रों, ये कहानी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो जय श्री कृष्ण अवश्य लिख दीजिएगा।